गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं सुप्रिया स्वागत करती हूँ आपका Dcodeexam में। फ्रेंड, आज daily current affairs की क्लास में हम डिस्कस करेंगे 28 दिसंबर से रिलेटेड जितने भी न्यूज़ हैं, जितने भी इवेंट्स हैं जो हमारे EXAM के लिए इंपॉर्टेंट हैं, हम उन्हें एक एक करके यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास में हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ मिलकर भारत का पहला एकीकृत स्वास्थ्य लॉकर लॉन्च किया है? डॉक प्राइम, पेडोरम टेक्नोलॉजी, बार्क या फिर map my genome. Correct answer is A है, डॉक प्राइम ने लॉन्च किया है। आइए इसके बारे में देखें तो डॉक प्राइम टेक्नोलॉजी ने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ मिलकर भारत का पहला एकीकृत हेल्थ लॉकर लॉन्च किया है। ठीक है, और बात करते हैं आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, तो ये एकीकृत हेल्थ लॉकर उपयोगकर्ताओं को बिना किसी शुल्क के एक डिजिटल और स्वसहमति वाला स्वास्थ्य डेटा प्रबंधन प्रणाली प्रदान करेगा या फिर उपलब्ध करेगा। ठीक है, और इसमें देखा जाए, इस प्रबंधन प्रणाली में देखा जाए इलेक्ट्रॉनिक रूप से जो स्वास्थ्य संबंधी जो रिकॉर्ड्स होंगे उनका भंडारण किया जाएगा, उनका प्रबंधन किया जाएगा। जो उपयोगकर्ता होंगे, उपयोगकर्ता Ayushman Bharat digital mission integrated health locker पर अपने लिए और अपने परिवार के सदस्यों के लिए डिजिटल हेल्थ आईडी जो बना सकते हैं। किस पे? ये जो Ayushman Bharat digital mission health locker है, उसमें इंटीग्रेटेड हेल्थ लॉकर है, उसमें जो उपयोगकर्ता होंगे वो अपने लिए और साथ ही साथ अपने परिवार के सदस्यों के लिए एक डिजिटल हेल्थ आईडी बना सकते हैं। और अगर हम प्रधान आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की बात करें तो देखिए इसकी जो शुरुआत की गई थी वो एक पायलट प्रोजेक्ट की घोषणा जो किया गया था वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 15 अगस्त, ठीक है, 2020 को, अ, 2020 को लाल किले के प्राचीर से किया गया था। और इसमें देखा जाए देश में एक एकीकृत डिजिटल स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे के विकास के लिए आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की घोषणा की गई थी पायलट प्रोजेक्ट के रूप में। और यहाँ पे 27 अगस्त के बाद 27 सितंबर 2021 को फ्रेंड हम लोगों ने बात किया था, 27 सितंबर 2021 को आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत कर दी गई। और आपने इसके बारे में हम लोगों ने चर्चा किया था कि इस मिशन के तहत आम लोगों को एक यूनिक हेल्थ आईडी मिलेगी जिसमें उनके स्वास्थ्य संबंधी जितने भी ब्यौरा होंगे वो रिकॉर्ड्स होंगे। ठीक है, ये देखिए इसी तरह के एक यूनिक आईडी जो है उनको दिया जाएगा, जैसे कि आपके पास आधार कार्ड होता है और उस आधार कार्ड पे जो नंबर लिखा रहता है उसी तरीके का आपको भी नंबर प्रोवाइड किया जाएगा, वही आपकी यूनिक हेल्थ आईडी होगी। और उसमें देखा जाए आपके स्वास्थ्य संबंधी जितनी भी डिटेल्स हैं वो सारी उसमें फीड होंगी। ठीक है, यही था आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन का मेन उद्देश्य। आगे बढ़ते नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं। हाल ही में आरबीआई ने कार्ड टोकनाइजेशन की समय सीमा कब तक बढ़ा दी है? 1 अप्रैल 2022, 1 मई 2022, 30 जून 2022, 30 जुलाई 2022। करेक्ट आंसर is C, ठीक है। जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने देखा जाए कार्ड टोकनाइजेशन की समय सीमा को बढ़ा दिया है, कब से कब तक, ये देखिए इसी वर्ष के, इस वर्ष के अंत में लागू होने वाला था 31 दिसंबर 2021 में, लेकिन इसकी समय सीमा को बढ़ा दिया गया है क्योंकि जो विभिन्न उद्योग संगठन थे उन्होंने मिल करके प्रतिवेदन किया लगातार केंद्रीय बैंक के सामने, और फिर जाकर के आरबीआई ने जो है छः महीने की इसकी समय सीमा को बढ़ा दिया है, तीस जून दो हज़ार बाईस कर दिया है। तो यहाँ पर देखा जाए भारतीय रिजर्व बैंक ने कार्ड टोकनाइजेशन की समय सीमा को छः महीने से बढ़ा करके कितना कर दिया है, 30 जून 2022 कर दिया है। पहले ये समय कितना था फ्रेंड, 31 दिसंबर 2021, मतलब इसी वर्ष के लास्ट में, जो कि अभी दो से तीन दिन के बाद लागू होने वाला था, ठीक है। इसके बारे में बात करें, नए नियम के तहत देखा जाए तो सुरक्षित लेन देन में मदद के लिए संवेदनशील ग्राहक जानकारी को इनक्रिप्टेड टोकन के रूप में संग्रहित किया जाएगा। देखिए टोकन व्यवस्था प्रणाली आपको समझनी पड़ेगी। टोकन व्यवस्था क्या है कि जो आप क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड की जो डिटेल्स होती है ना, आप जब भी कभी शॉपिंग करते हो, अगर ऑनलाइन पेमेंट करते होगे तो उस ऑनलाइन पेमेंट के दौरान आपको अपनी कार्ड की डिटेल्स जो है उस पर फीड करनी पड़ती है, थर्ड पार्टी को देनी पड़ती है। अब क्या होगा कि अब आपकी जितने भी जो कार्ड्स की डिटेल्स होंगी ना, उन डिटेल को हटा दिया जाएगा, उसकी जगह ऑप्शनल कोड प्रणाली को लागू कर दिया जाएगा। इसी को क्या कहा गया है, टोकन व्यवस्था कहा गया है, जो कि काफ़ी सेफ होगी, काफ़ी ज़्यादा सिक्योर होगी, ठीक है। और चूंकि इसके बारे में जैसा कि आप जान रहे हैं, तीस जून 2022 तक लागू किया जाएगा। और इस कार्ड टोकनाइजेशन जो टोकनाइजेशन सिस्टम के तहत देखा जाए, क्रेडिट और डेबिट कार्ड से ऑनलाइन पेमेंट के दौरान थर्ड पार्टी ऐप को अब पूरी डिटेल आपको शेयर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आपको टोकन नंबर दिया जाएगा और उसी टोकन नंबर की मदद से आप डेबिट या क्रेडिट कार्ड की डिटेल शेयर किए बिना ही क्या करेंगे, यूजर्स ऑनलाइन पेमेंट जो है आप कर सकेंगे, ठीक है। तो यही है जो टोकनाइजेशन सिस्टम जिसको 30 जून 2022 से लागू किया जाएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। आगे बढ़ते नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा मीनदम मंज अपाई योजना शुरू की गई है? Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Karnataka. Correct answer is B है, ठीक है। देखिए नाम से जो योजना का नाम है मीनदम मंज अप्पाई योजना के नाम से आप अनुमान भी नहीं लगा सकते हैं कि योजना किससे संबंधित होगी। तो आइए समझते हैं क्या है योजना। तो जो तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम है एम के स्टालिन ने, उन्होंने जो सिंगल यूज प्लास्टिक बैग के बजाय जो कपड़े की थैलियों के उपयोग के लिए या फिर उपयोग के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए एक अभियान चला है जिसका नाम क्या है, मीनदम मंज अप्पाई, ठीक है। और यही उद्देश्य है मीनदम मंज अप्पाई योजना का उद्देश्य कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है ये सिंगल यूज़ प्लास्टिक को जो है पर्यावरण से हटा देना और उसकी जगह कपड़े की थैली के जो होती हैं कपड़े की थैलियों का उपयोग करना, ठीक है। अगर हम तमिलनाडु सरकार की वर्तमान स्थिति की बात करें तो यहाँ पे देखिए तमिलनाडु राज्य में पह जो है चौदह तरह की प्लास्टिक सामग्री जो है सामग्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया है पहले से ही।
और अगर हम एकल उपयोग प्लास्टिक की बात करते हैं, जिसे हम सिंगल यूज़ प्लास्टिक बोलते हैं, वो देखा जाए निपटान यानी कि डिस्पोजेबल प्लास्टिक के रूप में होता है, यानी कि आप एक बार इस्तेमाल करते हो फिर उसको आप फेंक देते हो, ठीक है। एक बार इस्तेमाल करने के बाद जब आप उसको फेंक देते हो तो वो क्या है, पर्यावरण प्रदूषण का कारण बनते हैं, क्योंकि वो देखा जाए वो बार बार चक्र की तरह घूमते हैं, वो नष्ट नहीं होते हैं, वो पर्यावरण में ही घूमते रहते हैं और वो एक पर्यावरण प्रदूषण का कारण बनते हैं। और जिससे किराने और जिसे किराने की थैलियाँ, खाद्य पैकेजिंग, बोतलों और स्ट्रॉ आदि की तरह आदि की तरह पुनर्चक्रित किया जा सकता है। यही आपका देखा जाए सिंगल यूज़ प्लास्टिक है। और अगर हम केंद्र सरकार की बात करते हैं तो वर्ष 2019 में केंद्र सरकार ने 2022 तक भारत को एकल उपयोग प्लास्टिक और एकल, एकल उपयोग वाले प्लास्टिक से मुक्त करने के लिए एक बहु मंत्रालयिक योजना तैयार किया है। कमेंट बॉक्स में आंसर करिए कि बताइए किस डेट से 2022 में किस डेट से केंद्र सरकार ने सिंगल यूज़ प्लास्टिक को पूरी तरीके से प्रतिबंधित करने की घोषणा की है, इसके बारे में आप मुझे बताइए, ठीक है। बाकी देखिए हर राज्य हो, चाहे आप राष्ट्रीय स्तर पे देखिए चाहे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखिए, हर कोई सिंगल यूज़ प्लास्टिक को पूरी तरीके से वातावरण से, पर्यावरण से समाप्त करने का अपने तरीके से प्रयास कर रहा है, क्योंकि ये बहुत बड़ा प्रदूषण का कारण बना है या स्थलीय जीवों के लिए, स्थलीय जलीय सबके लिए बहुत बड़ा प्रदूषण का कारण बना है। तो आप मुझे इसका डेट बताइए, ठीक है। क्योंकि हम तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु जिसकी राजधानी फ्रेंड क्या है, चेन्नई है, ठीक है। और यहाँ के अगर हम मुख्यमंत्री की बात करें, जैसा कि एम के स्टालिन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, और यहाँ के गवर्नर जो हैं वो कौन है, रविंद्र नारायण रवि, ठीक है। रवि जो है वो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं। हाल ही में जारी सुशासन सूचकांक 2021 में किस प्रदेश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? Maharashtra, Kerala, Madhya Pradesh, Gujarat. Correct answer is D, ठीक है। गुजरात को मिला है सुशासन सूचकांक 2021 में प्रथम स्थान। इसके बारे में देख लेते हैं तो जो हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर सुशासन दिवस जो कि 25 दिसंबर को मनाया गया, तो उनकी जयंती पर जो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा गुड गवर्नेंस इंडेक्स जारी किया गया। इस इंडेक्स की बात करते हैं जिसे सुशासन सूचकांक बोलते हैं, उसमें वो देखा जाए वो इंडेक्स 10 क्षेत्र और 58, 10 क्षेत्र और 58 संकेतकों के आधार पर इसको जारी किया गया था। आपको 10 क्षेत्रों की अगर बात किया जाए, जो कि यहाँ पे मेंशन नहीं है, फिर भी मैं आपको बताती हूँ ओरली कि ये जो कृषि और उससे संबंधित क्षेत्र हैं, वाणिज्य उद्योग से संबंधित क्षेत्र, मानव संसाधन विकास, सार्वजनिक स्वास्थ्य, सार्वजनिक बुनियादी ढांचा और उपयोगिताएं, आर्थिक शासन, समाज कल्याण और विकास, न्यायिक और सार्वजनिक सुरक्षा, पर्यावरण, नागरिक केंद्रीय शासन, ये जो है आपके देखेंगे पूरे क्षेत्र हैं।
दस क्षेत्र और उसमें संकेत कितने? 58 संकेत। और इन सब संकेतकों के आधार पर गुजरात जो है सम्मिलित रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर रहा है और उसके बाद देखते हैं महाराष्ट्र है और फिर गोवा है। अगर हम केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो सम्मिलित रैंकिंग में जो है देश की राजधानी दिल्ली शीर्ष स्थान पर रही है और वहीं उत्तर प्रदेश की बात करें तो 8.9 फीसदी वृद्धि के साथ सुशासन की दिशा में प्रगति करते हुए उत्तर प्रदेश दिख रहा है, ठीक है। इस इंडेक्स के अनुसार देखा जाए कम से कम 20 राज्यों ने वर्ष 2021 में अपने समग्र जी आई जी जी आई स्कोर में सुधार किया, ठीक है। जितने भी राज्य हैं वो राज्य जो है सुधार करते हुए दिख रहे हैं इस इंडेक्स के अनुसार। और इस इंडेक्स को देखिए किसके द्वारा जारी किया गया है, तो केंद्रीय प्रशासन सुधार और लोक शिकायत विभाग के द्वारा इस इंडेक्स को जारी किया गया है। और इस इंडेक्स के बारे में बात करें तो देखिए इस इंडेक्स को जारी करने का उद्देश्य क्या है और साथ ही साथ किस तरह से ये मदद करता है। तो इंडेक्स देखा जाए राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में शासन व्यवस्था की स्थिति का आकलन करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है कि किस तरीके की किसी राज्य में कैसे शासन व्यवस्था चल रही है, इसका आकलन करने में मदद कर रहा है। और इतना ही नहीं, ये राज्यों के बीच में देखेंगे राज्य हो गए और केंद्र शासित प्रदेश हो गए, इनके बीच में एक प्रतिस्पर्धा भी उत्पन्न करने का प्रयास करता है। तो एक तरीके से प्रतिस्पर्धात्मक व्यवस्था के आधार पर इन राज्यों के बीच में एक देखा जाए माहौल क्रिएट करने का प्रयास करता है, जिससे कि ये राज्य जो है अपने शासन, अपनी प्रशासन व्यवस्था को सुचारू रूप से व्यवस्थित कर सकें। और इस उद्देश्य से सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के शासन की स्थिति की ये एक तुलनात्मक अध्ययन करता है और इसी तुलना के आधार पर वो एक डेटा प्रदान करता है कि कौन सा राज्य किस तरीके से आगे बढ़ा है, किस तरीके की वहाँ की शासन व्यवस्था है। बहुत ही अच्छा होता है प्रतिस्पर्धात्मक जो व्यवस्थाएं होती हैं वो हमेशा आगे की तरफ बढ़ती हैं, ठीक है। जब आप प्रतिस्पर्धा करते हैं, किसी से कंपटीशन करते हैं, तो आप हमेशा अपना बेस्ट देने की प्रयास करते हैं, आप हमेशा आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं, उस दौरान आपके अंदर लगातार सुधार आता है। यही कारण है कि इस इंडेक्स जो है जो राज्यों के बीच में, केंद्र शासित प्रदेशों के बीच में एक प्रतिस्पर्धा को उत्पन्न करता है और वो धीरे धीरे अपने एक तरीके से इम्प्रूवमेंट की तरफ बढ़ते हैं। इससे राज्यों में देखा जाए शासन तंत्र में सुधार के लिए उपयुक्त रणनीति तैयार करने कर उसे लागू करने में ये मदद करता है, ठीक है। तो यही था। बाकी नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं कि निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय में अवस्थित पिलर ऑफ शेम प्रतिमा को चीन ने ध्वस्त कर दिया है? सिंगापुर विश्वविद्यालय, हांगकांग विश्वविद्यालय, ताइवान विश्वविद्यालय या फिर वियतनाम विश्वविद्यालय। Correct answer is B, Hong Kong विश्वविद्यालय में स्थित था पिलर ऑफ शेम, जिसको अभी हाल ही में चीन के द्वारा ध्वस्त कर दिया है। आइए समझते हैं क्या कारण था। तो देखिए ये है पिलर ऑफ शेम, ठीक है। और यहाँ पे देखा जाए जो हांगकांग विश्वविद्यालय में ये अवस्थित था, जो कि किसके, कौन सा स्मारक था, किस लिए बनाया गया था, तो ये तियानमेन चौक नरसंहार जो कि फ्रेंड 1989 में हुआ था, उसी उन्हीं उस नरसंहार के दौरान जो व्यक्ति जो शिकार हुए थे, उन शिकार व्यक्तियों की याद में ये स्मारक बनाया गया था, जिसका नाम है पिलर ऑफ शेम, जो कि कहाँ पे हांगकांग विश्वविद्यालय में अवस्थित था। हांगकांग विश्वविद्यालय में विक्टोरिया पार्क है, वहीं पे ये अवस्थित था। और हर साल देखेंगे यहाँ पे जो है बहुत बड़ी संख्या में, हज़ारों की संख्या में जो है तियानमेन से नरसंहार को याद करने के लिए लोग एकत्र होते थे, लेकिन अभी हाल ही में चीन के द्वारा इसको ध्वस्त कर दिया गया है। ठीक है, अगर हम इस पिलर की बात करें, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, जो आठ मीटर काफ़ी लंबा ये पिलर है, आठ मीटर, और देखा जाए छब्बीस जो है फिट ये ऊंचा पिलर है ये मूर्ति की। और इसमें देखा जाए इस ऊंची मूर्तियों की एक श्रृंखला को कब किसके द्वारा तैयार किया गया था, तो 1989 में तियानमेन स्क्वायर पर चीन की कार्रवाई के शिकार लोगों के श्रद्धांजलि के रूप में तैयार किया गया था। किसके द्वारा? डेनिश के कलाकार हैं जिनका नाम है जेंस ग्लेस्टियोट। ठीक है, जेंस ग्लेस्टियोट के द्वारा इसको तैयार किया गया था। कब किया गया था? 1989 में तैयार किया था। और 1997 की बात करें तो हांगकांग विश्वविद्यालय में इसे स्थापित किया गया था। ठीक है, आप अगर इस पिलर को फ्रेंड ध्यान से देखेंगे तो इस पिलर जो कि आठ मीटर ऊंचा ये पत्थर की एक मूर्ति है, और जिस पर देखेंगे तो खोखली आंखों और खुले मुंह सहित परस्पर गुथे हुए कई मानव शरीर की प्रतिमाएं आपको यहाँ पे दिखेंगी। ठीक है, और गूगल सर्च करिएगा और तियानमेन नरसंहार पढ़िएगा, समझ में आएगा कि किस तरीके का चीन था और है। ठीक है, किस तरह का वो जो है कृत्य कर सकता है, किस स्तर पर जाकर के आप जब इसे देखेंगे तो आप पढ़िएगा, एक बार जरूर पढ़िएगा, गूगल सर्च जरूर करिएगा। और यहाँ पे देखेंगे ये जो प्रतिमा है वो पीड़ित मानवता का एक उत्कृष्ट उदाहरण हमें दिख रहा है। ठीक है, जिसको अभी हाल ही में चीन के द्वारा नष्ट कर दिया गया है। आइए अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री द्वारा कहाँ से भारत का पहला इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम लॉन्च किया गया है? Ghaziabad, Delhi, Chandigarh, Ahmedabad. Correct answer is A. तो भारत का पहला इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है गाजियाबाद से लॉन्च किया गया है। और इसके बारे में देखा जाए तो केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री का नाम है फ्रेंड नितिन गडकरी, और इन्होंने डासना गाजियाबाद से ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर भारत का पहला इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम लॉन्च किया है। और हमें देखना है कि ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे क्या है, तो इसके बारे में कहा जाता है कि देखिए कुंडली गाजियाबाद पलवल एक्सप्रेसवे को ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे कहा जाता है। और ये कितना किलोमीटर लंबा है? 135 किलोमीटर लंबा है और ये छः लेन चौड़ा एक्सप्रेसवे है जो कि हरियाणा और उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है। और इसी एक्सप्रेसवे पे देखा जाए इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है लॉन्च किया गया है। और ये देखा जाए इसकी विशेषताओं के बारे में तो यह एक क्रांतिकारी अत्याधुनिक तकनीकी से यातायात की समस्याएं सीमित कर सकते हैं। जैसे कि यातायात की किस तरह की समस्या होती है कि एक तरीके से देखें तो ट्रैफिक की समस्या होती है, तो ये ट्रैफिक को कम करने में मददगार हो सकता है। इंफ्रास्ट्रक्चर के कुशल उपयोग में ये मददगार हो सकता है। यातायात के बारे में पहले सूचना देकर उपयोगकर्ताओं की सहायता करने में और उनकी यात्रा में दौरान जो समय लगता है उस समय को कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकता है और साथ ही यात्रियों की सुरक्षा और सहूलियत में भी बढ़ोतरी करेगा। यानी कि जो सिस्टम होगा वो किसी भी दुर्घटना का पहले ही पता लगा लेगा कि किसी भी तरह की दुर्घटना का पता लगा सकता है और यह सुनिश्चित करने के लिए अलर्ट प्राप्त कर सकता है कि एंबुलेंस जो है 10 से 15 मिनट के अंदर भीतर जो है उस दुर्घटना स्थल पे पहुंच जाए, ये इसकी खासियत होगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि मुख्यमंत्री कन्या सुमंगलम योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Gujarat, Bihar. Correct answer is A है। ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री कन्या सुमंगलम योजना शुरू की गई है। तो यहाँ पे देखा जाए जो मुख्यमंत्री कन्या सुमंगलम योजना उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है, तो महिलाओं को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से ये योजना शुरू की गई है। और इस योजना के तहत जो होगा, इस योजना के माध्यम से जो कन्याएं होंगी, कन्याओं के जन्म से लेकर और कन्याओं के जन्म के पश्चात जो है उनको छः किस्तों में आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। ठीक है, विभिन्न चरणों पंद्रह, और ये आर्थिक सहायता जो होगी पंद्रह हज़ार रुपये की जो होगी और ये छः किस्तों में प्रदान किया जाएगा, जिसमें से देखा जाए जो जो लाभार्थी होगा, प्रति लाभार्थी पंद्रह हज़ार की राशि उसके जन्म के समय। तो जो है किस्त कैसे कैसे जो छः किस्तों में दिया जा रहा है, तो एक, एक वर्ष पूर्ण टीकाकरण पूरा करने पर, फिर जब वो क्लास वन जो है जब कक्षा एक पास कर लेगी, फिर कक्षा पाँच हो जाएगा, फिर कक्षा नौ में जब प्रवेश करेगी और साथ ही साथ जब वो कक्षा दस उत्तीर्ण कर लेगी, उसके बाद जब किसी डिग्री या डिप्लोमा पाठ्यक्रम में प्रवेश करने जा रही है तो ये राशि उसको छः किस्तों में उपलब्ध कराई जाएगी। ठीक है, तो एक तरीके से ये महिलाओं जो बालिका होंगी उनको सामाजिक और आर्थिक सुरक्षा, सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री कन्या सुमंगलम योजना की शुरुआत किया गया। किसके द्वारा? उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। उत्तर प्रदेश की राजधानी फ्रेंड कहाँ है? लखनऊ है। मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ है और आनंदीबेन पटेल जो है यहाँ के गवर्नर है। नेक्स्ट प्रश्न है, ये आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री ने सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन किया है? Ladakh, Punjab, Delhi, Telangana. Correct answer is B. ठीक है, दिल्ली सरकार के दिल्ली में किया गया है, केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली में अमित शाह जी के द्वारा भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन किया गया है। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। तो केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने दिल्ली में waste to wealth, waste to wealth, जो वेस्टेज होती है, जो घर के कूड़े कबाड़े या जो और भी कूड़े कबाड़े रहते हैं, उनको वेल्थ में कन्वर्ट करने की धारणा से भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन किया गया है। और इस पार्क की बात करें तो दक्षिण दिल्ली नगर निगम द्वारा राजधानी के पंजाबी बाग में निर्मित इस पार्क को लगभग बनाने में 20 करोड़ रुपए की लागत आई है। और ये पार्क देखिए कैसे बनाया गया है, तो जितने जो विभिन्न राज्य हैं ना, विभिन्न राज्यों की 11 प्रसिद्ध ऐतिहासिक इमारतें और तथा एक बरगद के पेड़ का प्रतिरूप लोहे के खराब सामान, बिजली के खंभे, पुरानी कारों, ट्रकों, पार्कों की ग्रिल, ऑटोमोबाइल्स पार्ट्स और पाइप इत्यादि से बनाया गया है। तो जितने भी जो ऐतिहासिक प्रसिद्ध इमारतें हैं ना ये विभिन्न राज्यों की और एक बरगद का पेड़, इनको जो बनाया गया है ना वो देखिए जो कबाड़े होते हैं, कबाड़े जो हम लोग फेंक देते हैं उनका इस्तेमाल करके, ठीक है, यानी कि वेस्ट को किस तरीके से वेल्थ में कन्वर्ट किया जाए, इसी अवधारणा से इसको विकसित किया गया है, इसको इस पार्क को बनाया गया है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा भारत दर्शन पार्क जो बनाया गया है वो दिल्ली में बनाया गया, जिसका उद्घाटन गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा किया गया है, ठीक है। अगला है हमारा, भारत और किस देश ने संयुक्त रूप से pre arrival customs data exchange पर पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया है? रूस, चीन, America, Maldives. Correct answer is D, Maldives ने किया है, ठीक है। इसके बारे में देखा जाए तो भारत और मालद्वीप ने एक आभासी समारोह में pre arrival customs data exchange पर एक पायलट प्रोजेक्ट के संयुक्त लॉन्च के लिए दोनों देशों के सीमा शुल्क के बीच में एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है। और यह हस्ताक्षर देखिए जो लॉन्च किया गया है, जो भारत के जो केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं विवेक जोहरी और जो मालदीव सीमा शुल्क के आयुक्त जनरल अब्दुल्ला शरीफ हैं, उनके बीच उनके द्वारा ये लॉन्च किया गया है। और इस समझौते के तहत देखा जाए दोनों देशों के बीच तेज़ी से निर्यात आयात यानी कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट को मंजूरी मिलेगा, फास्ट ट्रैक सीमा शुल्क भुगतान और धोखाधड़ी की पहचान करने में मदद मिलेगा। साथ ही साथ इससे देखा जाए द्विपक्षीय व्यापार को और बढ़ाने के लिए आपूर्ति श्रृंखला को भी मजबूत करने में काफ़ी ज़्यादा ये सहायक होगा ये समझौता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लास्ट प्रश्न पे चलते हैं। लास्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किस स्पेस एजेंसी ने अपने नए जेम्स वेब टेलीस्कोप को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? स्पेस एक्स, नासा, इसरो या फिर JAXA. Correct answer is B, ठीक है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी ने देखा जाए जेम्स वेब टेलीस्कोप को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। आप यहाँ पे इसकी तस्वीर देख सकते हैं। यहाँ पे देखा जाए तो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने यूरोपियन एजेंसी के सहयोग से, यूरोपियन स्पेस एजेंसी के सहयोग से अब तक का सबसे बड़ा और विशाल, अब तक का सबसे बड़ा और शक्तिशाली टेलीस्कोप जिसका नाम है जेम्स वेब टेलीस्कोप, उसको सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। ये जो है ये टेलीस्कोप देखा जाए जो अभी तक जो है नासा का जो हबल टेलीस्कोप था जो अंतरिक्ष से अद्भुत तस्वीरें भेजता था, ये उसकी जगह लेगा कौन? James Webb telescope. और ये अंतरिक्ष में तैनात होने वाला यह टेलीस्कोप ब्रह्मांड की सुदूर गहराइयों में मौजूद आकाशगंगाओं, एस्ट्रॉयड, ब्लैक होल्स और सौर मंडल आदि की खोज में मदद करेगा, ठीक है। नासा ने देखा जाए जो जेम्स वेब टेलीस्कोप को कहाँ से लॉन्च किया है तो फ्रेंच गुयाना स्थित कोरोउ लॉन्च स्टेशन से। किस रॉकेट से देखा जाए तो एरियन फाइव ई सी ए रॉकेट से इसको लॉन्च किया है। और ये किसका स्थान लेगा, जैसा कि हमने ऑलरेडी बताया, ये नासा का जो अभी तक हबल टेलीस्कोप है जो कि अंतरिक्ष से अद्भुत तस्वीरें खींच रहा है, अंतरिक्ष में जो अंतरिक्ष के रहस्य हैं उनको खोजने की तलाश कर रहा है, उसका स्थान लेगा कौन? आपका जेम्स वेब टेलीस्कोप, ठीक है। तो ये थे हमारे टेन MCQs.
अब आ जाते हैं आज के फैक्ट्स ऑफ द डे पे, जिसमें सबसे पहला फैक्ट्स है कि दक्षिण अफ्रीका के सर्वोच्च न्यायिक पीठ संवैधानिक अदालत में नियुक्त हुए हैं, जिनका नाम क्या है? भारतवंशी नारेंद्रन जोड़ी जोड़ी कोलापन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, भारत सरकार ने किस वर्ष के बच्चों को कोविड 19 टीकाकरण करने की मंजूरी प्रदान कर दिया है? तो 15 से लेकर के 18 वर्ष तक के जो बच्चे रहेंगे अब उनको भी कोविड 19 का टीकाकरण लग सकता है। यामाहा कंपनी ने भारत के लिए अपना प्रमुख नियुक्त किया है, क्या नाम है उनका? ई चिहाना जो है ये यामाहा कंपनी का जो भारत में, यामाहा कंपनी में भारत के प्रमुख रहेंगे। नेक्स्ट हमारा, इंग्लैंड क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान जिनका भी हाल ही में निधन हो गया 89 वर्ष की उम्र में, जिनका नाम क्या था? रे इलिंगवर्थ, ठीक है। डेली मैवरिक अखबार का प्रतिष्ठित अवार्ड जिसका नाम है South African of the year, ये किसे प्रदान किया गया? ये भारतीय मूल के हैं इम्तियाज सुलेमान को ये प्रदान किया गया है African of the year award, ठीक है, South African of the year award, ठीक है। किसका प्रतिष्ठित अवार्ड है ये? डेली मैवरिक अखबार का प्रतिष्ठित अवार्ड है। वित्त मंत्रालय के अनुसार देखा जाए इस बार कितना टैक्स कलेक्शन हुआ है, एडवांस टैक्स कलेक्शन, तो ये बढ़ गया है 54%, अच्छी बात है, ठीक है। वहीं देखा जाए पंडित मदन मोहन मालवीय जी की 160वीं जयंती मनाई गई, कब मनाई गई? 25 दिसंबर 2021 को मनाई गई, जिस दिन हम लोग प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती मनाए, सुशासन दिवस मनाए, उसी दिन पंडित मदन मोहन मालवीय की जगह जो है 160वीं जयंती भी थी, ठीक है। अगला हमारा एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी पुरुष हॉकी टूर्नामेंट का विजेता रहा है, कौन रहा है? साउथ कोरिया रहा है, भारत का स्थान तीसरा था। दुनिया में जेड खनिज का सबसे बड़ा उत्पादक देश बन गया है, कौन बन गया है? म्यांमार बन गया, ठीक है। आभूषणों वगैरह में इसका इस्तेमाल किया जाता है निर्माण में जो है जेट खनिज का, और इसके उत्पादक बन गया म्यांमार बन गया है, ठीक है। अंतिम है हमारा फैक्ट्स ऑफ द डे की चार दिवसीय एग्रोविजन कृषि प्रदर्शनी का आयोजन किया गया, कहाँ पे किया गया? ये किया गया नागपुर में किया गया, महाराष्ट्र के नागपुर में किया गया, ठीक है। आ जाते हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल में। सबसे पहला उत्तर प्रदेश स्पेशल है कि एनटीपीसी ने प्लास्टिक के पुनर्चक्रण के लिए साझेदारी की है, किसके साथ किया है? नोएडा औद्योगिक विकास प्राधिकरण के साथ साझेदारी किया है। नेक्स्ट है, भारत सरकार की आवास सॉफ्ट की वेबसाइट पर परफॉर्मेंस इंडेक्स में प्रथम स्थान प्राप्त किया, किसने किया? अमेठी जिले ने किया है, ठीक है। ये आवास सॉफ्ट वेबसाइट पर परफॉर्मेंस इंडेक्स में जो अमेठी जिला है उसने पहला जो है स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में गंगा नर्सरी योजना शुरू की गई, कितने जिलों में किया गया है? 27 जिलों में किया गया, 75 में 27 जिले हैं, उत्तर प्रदेश में 75 जिले हैं, वर्तमान में 27 जिलों में गंगा नर्सरी योजना शुरू की गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आत्मनिर्भर स्वास्थ्य योजना की शुरुआत कहाँ से किया गया था? वाराणसी से किया गया था। और गंगा एक्सप्रेसवे की अनुमानित लंबाई फ्रेंड क्या है? ये है 594 किलोमीटर, ठीक है, लंबाई। तो ये थे हमारे 10 MCQ, हम लोगों ने 10 फैक्ट्स ऑफ द डे देखा और 5 आपके हम लोगों ने देखा उत्तर प्रदेश स्पेशल। अब आ जाते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे। ये है हमारा सबसे आप क्वेश्चन बताइए, आप मुझे इसका आंसर करिए कमेंट बॉक्स में कि देश में पूर्ण टीकाकरण के लिए शुरू किए गए विशेष अभियान मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत कब की गई थी। ये है आपका क्वेश्चन ऑफ द डे और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करिए। नेक्स्ट डे हम आपका इसका आंसर भी बताएंगे, ठीक है। तो मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत कब की गई, जिसका उद्देश्य क्या है, देश में पूर्ण टीकाकरण करना, ठीक है। तो फ्रेंड इस तरीके से ना आज का हमारा current affair, daily current affairs की जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके टेलीग्राम लिंक को, लिंक को क्लिक करिए और वहां से आप Dcodeexam को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आपको डेली का current affairs से संबंधित पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगी। आप उसको रिवीजन करिए, ठीक है। बाकी सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करना नहीं भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। आगे फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye, have a good day, stay safe and stay happy.